नमस्कार दोस्तों। दोस्तों यदि आपने MP patwari 2023 का पेपर दिया है तो आपको अभी ये लग रहा होगा एग्जाम 26 तारीख को ख़त्म हो चुके हैं, कट ऑफ कितना जाएगा। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, क्या आपको पता है पिछली बार का कट ऑफ कितना गया था? पिछली बार 100 नंबर का पेपर आया था, आप सभी को पता होगा, और ये कट ऑफ लिस्ट मैंने पिछली बार की निकाली है ऑफिशियल साइट से। तो जनरल का कट ऑफ करीब करीब 80 गया था, 100 में से 80 मतलब 80% गया था, ठीक है। ऐसे ही फीमेल का थोड़ा और कम गया था, 75 तक हो गया था फीमेल का, है ना। एस टी एस सी का 75, 72, मतलब करीब करीब आप सभी का 70% से ऊपर ही कट ऑफ गया था और जनरल का 80% के ऊपर गया था। इस बार का आप सभी ने पेपर दिया है, पिछली बार का जो पेपर आया था और इस बार का जो पेपर आया है उसमें ज़मीन आसमान का अंतर है, आप सभी को पता होगा। इस बार जो है पेपर आया है उसमें आपकी मैथ्स जो है ये एसएससी लेवल की कर दी है, एडवांस मैथ वगैरह पूछा गया था, ठीक है। पिछली बार प्रबंधन नहीं आया था, आप में से ऐसा कोई भी बंदा नहीं होगा जिसने प्रबंधन का, यदि 25 क्वेश्चन, वैसे 25 नहीं आ रहे थे, 20 भी आ रहे थे, 25 में से कम से कम 20 क्वेश्चन सही किए हों। 90% लोगों का प्रबंधन मैथ्स जिसका एसएससी है उसने उसका नहीं बिगड़ा होगा, लेकिन जिसका एसएससी वगैरह अच्छे से नहीं एडवांस मैथ आई थी, सभी का पेपर। दूसरी थी एक चीज़ और, पिछली बार टाइमिंग को लेके लफड़ा नहीं हुआ था, इस बार जो है जिसने एग्जाम दिया है आप सभी को पता होगा 90% लोगों को टाइमिंग, मुझे मेरे हिसाब से तो 100% लोगों को टाइम कम पड़ गया। सबकी यही शिकायत है, टाइम कम पड़ गया, इंग्लिश में ही पैराजम्बल वगैरह आए थे उसको पढ़ने में टाइम लग गया, तो टाइम की कमी के कारण सभी के लगभग लगभग सभी के 15 से 20 क्वेश्चन या तुक्का मार के आए हैं या छूटे हैं। कई बच्चे ऐसे हैं जिनको 15 से 20 क्वेश्चन या जल्दी जल्दी में टिक करके आए हैं, ठीक है। तो आप ये समझ लीजिए 80% मतलब जब पेपर पेपर स्टार्ट हुआ था उस समय सभी सोच रहे थे कि 160 नंबर लाने पड़ेंगे पिछली बार के जैसे, है ना। 80% मतलब 100 में से 80 मतलब 200 में से 160। सबको ये लग रहा था कि 160 नंबर कम से कम लाना पड़ेगा यदि आपको सिलेक्शन चाहिए तो, क्योंकि पिछली बार का कट ऑफ अभी मैंने आपको दिखाया 80 गया था लड़कों का कट ऑफ, जनरल मेल की बात कर रहा हूँ। इस बार का कट ऑफ क्या जा सकता है तो मैं आपको बता दूं। सबसे पहले तो एक बात याद रखो, आपके जो भी नंबर आए हैं, आपके जो भी नंबर आए हैं वो फाइनल नंबर नहीं है, नॉर्मलाइजेशन हो सकता है। मान चलिए किसी के 140 नंबर आए हैं या किसी के 100 नंबर आए हैं आए हैं मान चलिए, तो 100 नंबर आए हैं तो ये आपका फाइनल नंबर नहीं है, इसमें आपके 5 से 10 नंबर बढ़ भी सकते हैं और 5 से 10 नंबर कम भी हो सकते हैं। ये दिमाग में सबसे पहले बैठा लो। तो आपका जो नंबर आया है वो फाइनल नंबर नहीं है। एक दो क्वेश्चन हो सकता है गलत हो तो वो कैंसिल हो जाएं, जैसे डीआई के जो क्वेश्चन आ रहे थे उसमें इमेजेस वगैरह सही से नहीं दिख रही थी, कुछ कुछ क्वेश्चन कैंसिल हो सकते हैं, ठीक है। हर पेपर में एक दो क्वेश्चन कैंसिल हो सकते हैं, सभी के कहीं ना कहीं कोई ना कोई गड़बड़ है, किसी के में ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो मार्किंग उतने में से होगी, प्लस उसके बाद नॉर्मलाइजेशन होगा। तो मेरे हिसाब से मैं आपको बता दूं एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ जा सकता है वो जा सकता है जनरल का, देखिए पिछली बार 80% गया था तो इस बार जा सकता है लगभग लगभग 70%, मतलब नॉर्मलाइजेशन के बाद, मतलब यदि आपके 130 नंबर आए हैं या 135 नंबर आए हैं, जनरल मेल की बात कर रहा हूँ, सबसे हाईएस्ट कट ऑफ की बात कर रहा हूँ, तो हो सकता है यदि आपके पाँच नंबर बढ़ जाएं, आठ नंबर बढ़ जाएं, तो करीब करीब आपका 135 से 140 में, कब नॉर्मलाइजेशन के बाद की बात कर रहा हूँ, इसमें सिलेक्शन 100% श्योर है। ऐसा नहीं कि इतना ही जाएगा, इससे कम भी जा सकता है, लेकिन 140 से 145 वाले सेफ हैं, वो भी 140 से 145 कैसे, नॉर्मलाइजेशन के बाद। नॉर्मलाइजेशन के बाद कैसे, ऐसा नहीं है कि आपके 140 आए तो आप सेफ हो, हो सकता है आपके कम हो जाएँ, है ना। और ऐसा नहीं कि 135 या 130 आए हैं तो आप सेफ नहीं हो सकता, आपके बढ़ जाएं, ठीक है। तो मैक्सिमम जो चांसेस है वो जाने का चांसेस है, जनरल मेल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, 135 से 140, 145। आप 10 नंबर का रेंज पकड़ लो, 135 से लेकर 145 का रेंज पकड़ लो, 145 के ऊपर वाले, 140 के ऊपर वाले तो 100% सेफ हैं, ठीक है। दूसरी चीज़, बाकी यदि आपको कट ऑफ चाहिए कैसा कैटेगरी वाइज, तो मैं जो पिछले बार का कट ऑफ जो मैंने दिखाया उससे मैं तुलना करके आपको पूरी कैटेगरी का कैटेगरी वाइज आप चाहो तो आपको कट ऑफ बना के जो है expected cutoff, फिर से बोल रहा हूँ, देखो आप लोग बार बार कमेंट कर रहे थे कि सर कट ऑफ कितना जाए, करीब तो बनाया है। आपने देखा होगा विनर्स वाले जो सर हैं उनने भी बताया था कि देखो कट ऑफ का लफड़ा नहीं पालना है, आपके जो एग्ज़ाम आगे हैं, आप में से कई लोगों के जेल प्रहरी वन रक्षक वाला एग्ज़ाम होगा, तो उसकी भी तैयारी हम अपने चैनल पर कराएंगे, तो आप उस पर फोकस करो, नंबर जो आ गए आ गए। बाकी यदि आपको एक्सपेक्टेड चाहिए आ, क्या कैटेगरी वाइज की कितना जा सकता है लगभग लगभग, तो मैं आपको वही बता दूंगा, आप कमेंट करके हमें बता देना, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आपको यदि डिटेल वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट कर दो, और जेल प्रहरी वन रक्षक की जो भी तैयारी करना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपके लिए एक अप्रैल से बिल्कुल एक मा एक मई से, माफ़ कीजिएगा, एक मई से आपको रेगुलर बैचेस मिल जाएंगे, उसमें जेल प्रहरी और वन रक्षक के लिए प्रैक्टिस सेट पेपर, ठीक है। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।